दिवाली पर पूजा में ना भूले एवन चीज, ब्रंथों में इसे माना गया है, जरूरी चरणामृत का अर्थ होता है, भगवान के चरणों का अर्थ और पंचामृत का अर्थ पांच अमर्थ यानी पांच पमित्र वस्तूयों से बना, दोनों को ही पीने से व्यक्ति के भ जहां सकारात्मक भाव पैदा होते हैं, वहीं यह सेहत से जोड़ा मामला भी है, दर असल पंचामृत का अर्थ है, पांच अमर्थ दूथ, दही, भी, शद, चीनी को मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है, दिवाली की पूजा में भी पंचामृत जरूरी है, पुरानों में क बहा गया क्योंकि ये विश्रन लक्षमी जी को प्रेय है, इसलिए इसके बिना उनकी पूजा अधूरी माननी जाती है, आए जानते हैं पंचामृत के धार्मिक और वैज्यानिक मत्मकों कैसे बनाते हैं पंचामृत फैल 100 ग्राम दही, 100 ग्राम तूथ, 50 ग्राम चीनी, 1 च धार्मिक मत्मवन, दूथ-दूथ पंचामृत का प्रथम भाव है, यह शुबता का प्रतीक है, यानि हमारा जीवन दूथ की तरहे निश्कलंक होना चाहिए, 2 दही धी का कुण है, कि यह दूसरों को अपने जैसा बनाता है, दही चड़ाने का अर्थ यही है, कि फले हम न इश्कलंक हो सद्वूर्ण अपनाए और दूसरों को भी अपने जैसा बनाए, 3 भीवी स्नेग्धता और स्नेग्यानी प्रेम का प्रतीक है, सभी से हमारे प्रेम पूर्ण संबंध हो, यही भावना है, श्दश्ध मीठा होने के साथ ही शक्तिशाली भी होता है, निर्बल व्यक्ति जीवन में कुछ नहीं कर सकता, तन और मन से से शक्तिशाली व्यक्ति ही सफलता पा सकता है, चीनी चीनी का कुण है मिठास, चीनी चड़ाने का अर्थ है जीवन में मिठास धोले, मीठा बोलना सभी को अच्छा लगता है, और इस से मधूर व्यवहार बनता है, इ पंचाम्रित उसी मात्रा में सेवन करना चाहिए जिस मात्रा में किया जाता है। उससे ज्यादा नहीं। इसमें तुलसी का एक पत्ता डालकर इसका नियमित सेवन करते रने से किसी भी तरह का रोग और शोप नहीं होता। पंचामरित के सेवन से संक्रामक रोब दूर उते हैं और इम्यून सिस्टम मजबूत होता है चेहरे के रवगत मिखरती है और लालिमा आती है